हेलो फ्रेंड, आज हम VST industry limited company का डीप एनालिसिस करेंगे, जिसमें हम जानेंगे company के बिजनेस के बारे में, उसके ब्रांड्स और प्रोडक्ट्स के बारे में, उसके financial performance के बारे में और साथ ही company के डाउनसाइड या उसकी वीकनेस के बारे में, जो आपको पता होनी बहुत जरूरी है company को पिक करते टाइम। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक पूरा देखें ताकि आपसे कोई इंफॉर्मेशन मिस ना हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। company के बारे में VST industry limited incorporated हुई थी नवंबर 10, 1930 में। company को उसका नाम उसके फाउंडर वजीर सुल्तान से मिला था। company इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट प्लेयर है सिगरेट मार्केट में, जो 90 साल से इस मार्केट में ऑपरेट कर रही है। अब जानते हैं company के बिजनेस के बारे में। company का बिजनेस मेनली तबाको और तबाको प्रोडक्ट से है, जिसमें वो मैन्युफैक्चर करती है और ट्रेड करती है सिगरेट्स, तबाको और दूसरे तबाको प्रोडक्ट्स को। company के पोर्टफोलियो में बहुत से रेपुटेड सिगरेट्स ब्रांड शामिल हैं, जिन्हें वो बेचती है इंडिया और अब्रॉड में, जिसमें Charminar, special, charm, moment, total और एडिशन जैसे ब्रांड्स शामिल हैं। company के पास लीगल सिगरेट मार्केट में 9% का मार्केट शेयर है और इलीगल सिगरेट मार्केट में 5% का मार्केट शेयर है। अगर company के पर सिगरेट प्राइस की बात करें तो company mainly lower end category में ऑपरेट करती है, जिसमें company बेचती है अपनी सिगरेट्स को डिफरेंट प्राइस रेंज में, जो चार रुपए से लेके दस रुपए पर सिगरेट होती है, जिसमें company चार मीनार ब्रांड की सिगरेट को चार रुपए पर सिगरेट के प्राइस पे बेचती है। टोटल और मोमेंट ब्रांड की सिगरेट को चार रुपए से छह रुपए के प्राइस पे बेचती है। चार्म्स ब्रांड की सिगरेट को छह रुपए से सात रुपए के प्राइस पे बेचती है और एडिशन ब्रांड के सिगरेट को आठ रुपए से दस रुपए के प्राइस पे बेचती है। company मैन्युफैक्चर करती है सिगरेट और अनमैन्युफैक्चर्ड टबाको को उसके दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में, जो हैदराबाद और तूपरन तेलंगाना में लोकेटेड है। company अपने सेल्स का 0.53% उसके आर एंड डी पे स्पेंड करती है, जिसमें वो फोकस कर रही है डेवलप करने में क्वालिटी ब्लेंड्स को विथ इनोवेटिव फिल्टर वेरिएंट्स उसके नए ब्रांड्स के लिए। company कंटिन्यूअसली मॉडर्नाइज कर रही है अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को, ताकि वो एनहांस कर सके अपनी कैपिटल एफिशिएंसी को और ऑप्टिमाइज कर सके अपने कॉस्ट को, जिससे वो प्रोवाइड कर सके इनोवेटिव प्रोडक्ट्स उसके कस्टमर्स को। company अपना ज्यादातर रेवेन्यू सादर्न और ईस्टर्न स्टेट से डिराइव करती है, जिसके चलते अब वो सेंट्रल स्टेट्स में भी अपनी रीच को बढ़ा रही है, ताकि वो अपना मार्केट शेयर इंक्रीज कर सके। साथ ही company का इंटेंट है कि वो एंटर हो हाई ट्रेनिज कंज्यूमर सेगमेंट में, जिसमें वो लॉन्च करेगी 84 mm सिगार को उसके एडिशन ब्रांड के अंडर में। कंपनी 2003 से डेब्ट फ्री है। कंपनी ने किसी भी दूसरी कंपनीज में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की है और वो अपने रिजर्व एंड सरप्लस का यूज करके अपने बिजनेस को एक्सपांड कर रही है, जो एक बहुत ही बेहतर स्ट्रेटेजी है। अगर कंपनी के लिटिगेशन या मुकदमे की बात करें तो कंपनी पे बहुत से मुकदमे पेंडिंग है सेंट्रल और स्टेट टैक्स के, जिनकी वैल्यू अराउंड 147 करोड़ है, जिसमें कंपनी का मानना है कि उसके पास वैलिड पॉइंट है उसके अपील के लिए और वो इन मुकदमों को डिफेंड कर सकती है। और साथ ही कंपनी की बैलेंस शीट में बहुत सी अमाउंट अभी आनी ड्यू है, जिसके चलते कोई भी नेगेटिव रिजल्ट कंपनी की लिक्विडिटी को इम्पैक्ट नहीं करेगा। अगर कंपनी की डाउन साइड की बात करें तो कंपनी तीसरी बड़ी प्लेयर है इंडियन सिगरेट मार्केट में। उसके बावजूद भी कंपनी के पास स्मॉल मार्केट शेयर है जो अराउंड 9% है इन टर्म ऑफ वॉल्यूम। इसकी बड़ी वजह है कि कंपनी का बिजनेस ऑपरेशन कुछ ही रीजन्स में कंसंट्रेटेड है और साथ ही सिगरेट इंडस्ट्री एक हाईली वल्नरेबल इंडस्ट्री है, जहां पे गवर्नमेंट कभी भी अपनी पॉलिसी और रेगुलेशन में चेंजेस ला सकती है, जिसके चलते इस इंडस्ट्री को हाई टैक्स स्ट्रक्चर को भी फेस करना पड़ता है। और साथ ही लिमिटेशन है सिगरेट्स के प्रमोशन, कंजप्शन और पैकेजिंग को लेकर। सिगरेट क्लासिफाइड है आज shine good under GST regime, जिसके चलते करेंटली उस पे 28% का टैक्स लगता है और साथ ही अप टू 21% का एडिशनल सेस लगता है। इस हाई टैक्सेशन की वजह से इलीगल सिगरेट मार्केट एक्सपांड हुई है। करंटली इलीगल मार्केट का तंबाकू इंडस्ट्री में 28% का मार्केट शेयर है। अब जानते हैं कंपनी के मैनेजमेंट के बारे में। मिस्टर नरेश कुमार सेट्टी जो कंपनी के non executive director and chairman है। मिस रामा बीजापुरकर जो कंपनी की independent and non executive director है। मिस्टर सुदीप बंदोपाध्याय जो कंपनी के independent and non executive director हैं। मिस्टर राजीव गुलाटी जो कंपनी के independent and non executive director हैं। मिस्टर एस तिरुमालिया जो कंपनी के नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। मिस्टर आदित्य देव गुप्तू जो कंपनी के सीईओ एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। अब जानते हैं कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। प्रमोटर के पास कंपनी का 32.16% स्टेक है। पब्लिक के पास कंपनी का 49.51% स्टेक है। डीआईआई के पास कंपनी का 16.19% स्टेक है। एफआईआई के पास कंपनी का 2.14% स्टेक है। प्रमोटर का 0% स्टेक प्लेज है, जो एक अच्छी साइन है किसी भी कंपनी को लेके। कंपनी में इंडिया के जाने माने इन्वेस्टर मिस्टर राधाकृष्ण दमानी जी का 32.26% स्टेक है, जिसकी वैल्यू अराउंड 1656 करोड़ है। अब जानते हैं कंपनी की financial performance के बारे में। कंपनी का standalone total revenue in last 5 years में 4.1% सीएजीआर से ग्रो हुआ है। कंपनी का standalone EBITDA in last 5 years में 10.6% सीएजीआर से ग्रो हुआ है। कंपनी का standalone EBITDA margin in last 5 years में अबव 26% रहा है। कंपनी का standalone profit after tax in last 5 years में 15.4% सीएजीआर से ग्रो हुआ है। कंपनी का standalone PAT margin in last 5 years में अबव 16% रहा है। तो ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट कौन सी कंपनी पे आप वीडियो चाहते हैं। Thanks for watching.